हलो फ्रेंड्स आज हम पढ़ने वाले हैं सॉलिड इस्टेट चैप्टर नंबर वन से टू मार्क्स के क्या-क्या क्वेशन आपके एक्जाम में पूछे जा सकते हैं तो उन टू मार्क्स के क्वेशन में से मैं पहला क्वेशन NCRT से आपके लेकर आया हूँ जिसका नाम है क्रिंक से ग्लास को सौपर कूल लिक्वीड कहने का क्या रिजन है सबसे पहले तो आप ये बात चियाद रखो के ग्लास जो ये एक amorphous solid है, अब जो amorphous solid होते हैं, हम उनको super cool liquid या pseudo solid भी कहते हैं, अब super cool liquid क्या होता है, इसे समझते हैं, तेकि super cool liquid का अजर हम धोड़ा सा धिहान से देखें, तो इसमें liquid का नाम है, liquid का नेवा है, अब liquid क्या होते हैं, लिक्विट्स एक matter की एक state है, जिसमें उसके जो particles होते हैं, वो कैसर flow करते हैं, वो उपर से, उपर से क्या दखरते हैं, उपर से नीची की ओर up to down flow करते हैं, तो हम यही बात अगर glass के अंदर देखें, तो glass के particles भी क्या होते हैं, up to down flow करते हैं तो इससे हमें पता चलता है कि glass के particles भी liquid के particles की तरह behave करते हैं मगर glass के particles जो होते हैं वो ऊपर से नीचे पर फ्लो तो करते हैं liquid की तरह behavior तो करते हैं मगर उनकी जो motion होती है वो तोड़ी slow होती है than liquids से तो इसलिए हमने एक कुल मिलाकर बात को ये जाना कि ग्लास को सूपर कूल लिक्विड इसलिए कहते हैं क्योंकि ग्लास के पार्टिकल्स लिक्विड के समान उपर से नीच की और फिलो कर जाते हैं तो इसलिए हमेशे याद रखना अगर ये कॉशन्स हम से ग्लास के स्थान पर ये आ जाता कि एमोर्फस सूलिट को हम एमोर्फस सूलिट को हम सूपर कूल लिक्विड क्यों कहते हैं तो जब भी हमें आंसर ये लिखना था या हम ये भी जानते हैं कि एमोर्फस सूलिट को वो हम super cool liquid भी कहते हैं और pseudo solid के नाम से भी इनको जाना जाता है I hope ये questions आपको समझ में आगे होगा तो हम मिलते हैं आपको इसकी next वीडियो में और आप इस like कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए share कीजिए जब तक के लिए धन्यवाद झाले चैनल कोई समझ कीजिए हैं